कुछ ही देर में कन्नौज पहुंचेंगे पीएम मोदी, जनसभा को करेंगे संबोधित, जनता से करेंगे फिर बीजेपी की सरकार बनवाने की अपील। हरिद्वार में अमित शाह का जनसंपर्क अभियान, हर की पौड़ी में करेंगे गंगा पूजन। 12 फरवरी को होना है Uttarakhand में चुनाव। Uttarakhand के टिहरी में विपक्षियों पर बरसे सीएम योगी, कहा हमें Uttarakhand को गुंडों से बचाना है, कांग्रेस पर जमकर साधा निशाना। मेरठ में विधायक संगीत सोम के खिलाफ मुकदमा दर्ज, पीठासीन को पीटने का आरोप, पहले चरण के मतदान में की थी पिटाई। नमस्कार, News World India पर आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ कावेंद्र चौहान। बुलेटिन की शुरुआत करेंगे। पीएम नरेंद्र मोदी अब से कुछ ही देर में कन्नौज पहुंचकर जनसभा को संबोधित करेंगे। वो यहां पर करीब 45 मिनट तक रहेंगे, उसके बाद दिल्ली रवाना हो जाएंगे। तिरवा के अन्नपूर्णा मंदिर ग्राउंड में पीएम मोदी की जनसभा होनी है, जिसको लेकर तैयारियां पूरी कर ली गई हैं। ये तैयारियों की तस्वीर आपको दिखा रहे हैं। कन्नौज में कुछ ही देर में पीएम मोदी पहुंचेंगे, जहां वो एक जनसभा को संबोधित भी करेंगे। तो ये तैयारियों की तस्वीर है जहां पीएम मोदी का कुछ ही देर में कार्यक्रम होना है। तो पीएम मोदी जहां कन्नौज में है, तो वहीं गृह मंत्री अमित शाह आज हरिद्वार जाएंगे। यहां वो बीजेपी के लिए जनसंपर्क अभियान चलाने के साथ ही हर की पौड़ी पर गंगा पूजन भी करेंगे। कार्यक्रम के अनुसार अमित शाह 3:30 बजे भेल हेलीपैड पर उतरेंगे। चंद्राचार्य चौक पर बीजेपी कार्यकर्ताओं की ओर से उनका स्वागत किया जाएगा। अमित शाह हर की पौड़ी क्षेत्र में जनसंपर्क अभियान चलाकर बीजेपी के पक्ष में माहौल तैयार करेंगे। अमित शाह गंगा पूजन भी करेंगे। बता दें कि आज चुनाव प्रचार का आखिरी दिन है। शाम 5 बजे चुनाव प्रचार बंद हो जाएगा और 14 फरवरी को Uttarakhand में विधानसभा चुनाव के लिए मतदान किया जाएगा। तो खबर चमोली से है। सीमांत क्षेत्रों में मतदान कराने को लेकर अब पोलिंग पार्टियां रवाना हो गई। Uttarakhand में चमोली के दूरस्थ मतदान केंद्रों के लिए 3 दिन पहले ही मतदान पार्टियों को रवाना कर दिया गया। Uttarakhand में विधानसभा चुनाव के लिए 14 फरवरी को एक साथ वोट डाले जाएंगे। चमोली की सीमा क्षेत्र जोशीमठ, थराली, गैरसैंण कई गांवों में पैदल चलकर पोलिंग बूथ तक पहुंचना पड़ता है। इन गांवों में जिला प्रशासन के लिए चुनाव कराना किसी चुनौती से कम नहीं। हिमालय की गोद में बसे इन गांवों में इन दिनों भारी बर्फबारी जमी हुई है। इसके बावजूद आज जिला निर्वाचन अधिकारी हिमांशु खुराना की ओर से 34 मतदान पार्टियों को दूरस्थ मतदान केंद्रों के लिए रवाना किया गया।
आज 12 फरवरी को हमारे जो दूरस्थ क्षेत्रों में जो मतदेय स्थल हैं उनके लिए हमारे मतदान दल रवाना हुए हैं। इन सभी मतदेय दलों को हमने कोविड किट दी है, कोविड अप्रोप्रिएट नॉर्म्स के अनुपालन के लिए। साथ ही साथ हमने उनको एक आवश्यक सुविधाओं के लिए हमने एक राशन किट दी है, सो that क्योंकि इतनी दूर जा रहे हैं तो वहाँ व्यवस्था करने के लिए। साथ ही साथ हमने जो हमारे स्नो बाउंड बूथ्स हैं जहाँ बर्फ़ ज़्यादा है या बर्फ़ होने की स्थिति हो सकती है।
समय हम मौजूद हैं गोपेश्वर का जो खेल मैदान है, यहाँ पे जो 2022 का जो चुनाव होना है इसको लेकर जो है यहाँ पे जिला प्रशासन द्वारा जो आज जो है 34 पार्टियाँ यहाँ से रवाना की जाएंगी, उनकी तैयारियाँ जो पूरी कर दी गई हैं। और जिला अधिकारी ने जिन 34 पार्टियों को, क्योंकि इन लोगों को जो दूरस्थ इलाके में जाना है, दूरस्थ इलाके पैदल चलकर जो है इनको पोलिंग बूथों तक पहुंचना है, इनकी रवानगी यहाँ पे से हो गई है। प्रशासन की अगर मैं बात करूँ जनपद चमोली पे, तो चप्पे चप्पे पे यहाँ पे पुलिस नज़र आ रही है और पूरी व्यवस्थाएँ जो है जनपद चमोली द्वारा यहाँ पे कर दी गई है। और आज जो है 34 पार्टियों को यहाँ से जिला अधिकारी ने रवाना कर दिया है। तो हालांकि 24 फरवरी का जो दिन होगा उस दिन जो है जो चुनाव होना है पूरे Uttarakhand में, लेकिन जनपद चमोली का जो प्रशासन है बहुत मुस्तैदी से इस काम को, क्योंकि कोविड-19 की भी यहाँ पे पूरी प्रक्रिया, चाहे आप मास्क हो चाहे सैनिटाइजर हो, तमाम सारों की यहाँ पे व्यवस्था की गई है। हालांकि आज जो है 34 जो पार्टियां हैं, चाहे वो बद्रीनाथ विधानसभा की हों, चाहे वो कर्णप्रयाग विधानसभा की हों, चाहे थराली विधानसभा की हों, उनको जो है जिलाधिकारी ने जो है रवाना कर दिया है। Pushkar Singh Negi, News World India, Chamoli.
तो वहीं मेरठ में बीजेपी विधायक संगीत सोम के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया है। विधायक पर पीठासीन अधिकारी को पीटने का आरोप लगा है, जिसको लेकर गंभीर धाराओं में उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज हुआ है। बताया जा रहा है कि वोटिंग के दौरान संगीत सोम पर पीठासीन अधिकारी को पीटने का आरोप है, जिसके बाद अधिकारियों के आदेश पर सरधना थाने के इंचार्ज ने मुकदमा दर्ज किया है। मामला सरधना थाना क्षेत्र के सलावा गांव का है। पीटने का आरोप, विधायक संगीत सोम के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया है। तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं मेरठ से तस्वीरें जहां पर बीजेपी विधायक संगीत सोम पर एक गंभीर आरोप लगा है, जिसके बाद उन पर मुकदमा भी दर्ज किया गया है। विधायक पर पीठासीन अधिकारी को पीटने का आरोप है, जिसको लेकर गंभीर धाराओं में विधायक संगीत सोम के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया। ये बड़ी खबर मेरठ से आपको बता रहे हैं, जहां पर पीठासीन अधिकारी को पीटने का आरोप लगा था संगीत सोम पर, जिसके बाद अब उन पर गंभीर धाराओं में मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। तो बताया जा रहा है कि वोटिंग के दौरान संगीत सोम पर पीठासीन अधिकारी को पीटने का आरोप लगा था, जिसके बाद अधिकारियों के आदेशों पर सरधना थाने के इंचार्ज ने मुकदमा दर्ज किया है। मामला सरधना थाना क्षेत्र के सलावा गांव का। पूरी खबर जो है वो सलावा गांव से संबंधित है, घटना सलावा गांव की है और फिलहाल आपको बता दें कि संगीत सोम के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। तो चुनावी सरगर्मियों के बीच दरअसल ऐसी ऐसी खबरें आ रही हैं जो अपने आप में काफी अलग है। शामली में बीजेपी नेता खुलेआम गुंडागर्दी पर उतर आए। नेताजी ने सत्ता की हनक में आरएलडी के बूथ एजेंट को धमकी देते हुए अपने पक्ष में वोट करने के लिए जमकर हड़काया है। बीजेपी नेता मनीष चौहान की वीडियो है, जो बीजेपी नेता मनीष चौहान आरएलडी के बूथ एजेंट को खुलेआम धमकी दे रहे हैं और इसका वीडियो अब वायरल हो चुका है। तो आरएलडी के बूथ एजेंट को धमकी दी गई है खुलेआम। शामली की तस्वीर आपको दिखा रहे हैं, जहां पर बीजेपी नेता मनीष चौहान दिखाई दे रहे हैं। वो सीधे तौर पर आरएलडी के बूथ एजेंट को धमका रहे हैं और साथ ही साथ अपने पक्ष में मतदान करने के लिए भी धमकी देते हुए नजर आ रहे हैं। शामली से तस्वीर मनीष चौहान बीजेपी नेता की गुंडागर्दी सामने आई है, जहां पर वो आरएलडी के बूथ एजेंट को धमकाते हुए नजर आ रहे हैं और साथ ही साथ कह रहे हैं कि वोट तो हमको दीजिएगा और साथ ही साथ आरएलडी का पट्टा जो वो पहने हुए थे बूथ एजेंट, उसको भी निकलवाते हुए नजर आ रहे हैं।
परम अर्जुन यहाँ से दिखना चाहिए मुझे।
तो तस्वीरें शामली से आपको दिखा रहे हैं, जहां पर मनीष चौहान की गुंडागर्दी सामने आई है।
ना जी हम एजेंट नहीं है, नहीं जी हम।
तब मेरे खिलाफ एजेंट हो गया? नहीं नहीं, ये तो क्या है यो, किसका है यो?
देखियो जी किसका एजेंट है जी, पूछो जी। अरे एक बार ये खड़े जी गांव वाले, किसी ने कहो ठप्पा लगाने का मना करियो या किसी ने कहो अब वोट ना करो, किसी से भी बोल हो जी तो कोई ये कर दे जी, एक भी कह दो गाँव वाला जी, किसी से भी कह दो जी।
चुप रहे एक मिनट, चुप रहे। पाड़ी से
लो जी बिल्ला लो।
नरेश पाड़ो इन्हें और चलो घर चलो, और वोट गिर लो। मुझे वोट खिलाफ ना गिर जाए, एजेंट तो गई भाड़ में, मुझे वोट भी चाह थारी।
प्रदीप कहाँ है? बुलाइए प्रदीप ने जी।
शर्म लिहाज नहीं बिल्कुल भी। परम अर्जुन यहाँ से दिखना चाहिए मुझे यार। चलो वहां।
संभल में सपा विधायक पिंकी यादव का भारी विरोध देखने को मिला है। एआईएमआईएम समर्थकों ने सपा विधायक और प्रत्याशी पिंकी यादव के खिलाफ नारेबाजी करते हुए काफिले को काले झंडे दिखाए कि पिंकी यादव पर क्षेत्र की जनता की उपेक्षा करने का आरोप लगाया है। बता दें कि पिंकी यादव असमोली विधानसभा क्षेत्र से सपा विधायक और प्रत्याशी हैं। मामला नखासा थाना क्षेत्र के ग्राम रुकनुद्दीन सराय का है।
फतेहपुर में केंद्रीय मंत्री साध्वी निरंजन ज्योति ने बीजेपी से अपना दल एस के गठबंधन को लेकर तंज कसा है। जहानाबाद विधानसभा में बीजेपी प्रत्याशी राजेंद्र पटेल के पार्टी कार्यालय के उद्घाटन में पहुंचने पर उन्होंने नाराज कार्यकर्ताओं को मनाते हुए कहा कि 2017 में गठबंधन सीट जहानाबाद के खाते में गई थी, जिसकी वजह से बीजेपी कार्यकर्ता उपेक्षा का शिकार हुए, लेकिन इस बार जहानाबाद सीट पर बीजेपी प्रत्याशी को उतारा है, इसलिए कार्यकर्ता पार्टी का सहयोग करें, नाराजगी दूर करें, क्योंकि 2022 में बीजेपी की पूर्ण बहुमत की सरकार बीजेपी कार्यकर्ताओं की मेहनत से ही बनेगी। तो फतेहपुर से तस्वीर आपको दिखा रहे हैं, जहां पर साध्वी निरंजन ज्योति ने नाराज पार्टी कार्यकर्ताओं को मनाने की कोशिश की है। उन्होंने सीधे तौर पर कहा है कि बीजेपी की पूर्ण बहुमत की सरकार बनने जा रही है और इसके पीछे जो सबसे बड़ा हाथ होगा वो पार्टी के कार्यकर्ताओं का ही होगा। फर्रुखाबाद पहुंचे पूर्व मंत्री और कांग्रेस नेता नसीमुद्दीन सिद्दीकी ने जगह जगह नुक्कड़ सभाएं की।
कर सके, फर्रुखाबाद
साथ ही मुस्लिम वोटरों से सलमान खुर्शीद की पत्नी लुइस खुर्शीद के पक्ष में वोट डालने की अपील की। इस दौरान पूर्व केंद्रीय मंत्री सलमान खुर्शीद भी मौजूद दिखे। इस दौरान केंद्र और योगी सरकार पर उन्होंने जमकर हमला बोला है। तो नसीमुद्दीन सिद्दीकी आज फर्रुखाबाद पहुंचे हैं, जहां पर उन्होंने नुक्कड़ सभाएं की हैं। तो फर्रुखाबाद की आपको खबर बता रहे हैं, जहां पर नसीमुद्दीन सिद्दीकी साहब पहुंचे और साथ ही साथ उन्होंने नुक्कड़ सभाएं की। सीधे तौर पर उन्होंने योगी सरकार और बीजेपी सरकार पर हमला किया है। आपको बता दें कि आज नसीमुद्दीन सिद्दीकी फर्रुखाबाद पहुंचे थे। उन्होंने सीधे तौर पर जब आप बीजेपी पर आरोप लगाया है तो उन्होंने क्या कुछ कहा है आपको सुनवाते हैं।
कर सके, फर्रुखाबाद को वैसा बना सके जैसे दिल में हमारी है तमन्ना। और आप बस इतना हमसे वायदा करके जाइए कि मौका हमें मिलेगा, आपको भी मिलेगा, साथ मिलेगा। और जब वो मौका मिलेगा तो फिर सिर्फ बौद्ध विहार नहीं, यहाँ पर ऐसे ऐसे विहार बनवा दीजिएगा, ऐसे ऐसे विहार बनवा दीजिएगा कि हम फख्र से कह सकें कि हम लाए हैं तूफान से कश्ती निकाल कर।
फर्रुखाबाद के इस प्रांगण में आकर हमारे जो खुसूसी मेहमान हैं उनके विचार। फर्रुखाबाद की एक संग बुनियाद थी गंगा, जहाँ एक्सप्रेस में दुर्भाग्य है कि फर्रुखाबाद से अछूता वो शाहजहांपुर जा रहा है। फर्रुखाबाद आकर काश फर्रुखाबाद का हमारा नेतृत्व सलमान खुर्शीद साहब के हाथों में होता। हमारी समस्याएं हैं उसको दूर करने के लिए हम सबके बीच में बड़ी ही मोतबिर शख्सियतें मौजूद हैं, बड़े ही आइडियोलॉजी है, हमें सीखने की जरूरत है कि जनाब नसीमुद्दीन सिद्दीकी साहब कई बार मंत्री रहे uttar pradesh सरकार में, कई कई मंत्रालय रहे। आपको याद होना चाहिए कि जनाब नसीमुद्दीन सिद्दीकी साहब ने फर्रुखाबाद के लोगों को रोजगार का अवसर दिया।
वहीं प्रतापगढ़ जिले की चर्चित विधानसभा सीट कुंडा में ब्राह्मणों ने राजा भैया को बिना शर्त समर्थन दिया। बता दें कि कोठी में जनसभा के दौरान पहुंचे ब्राह्मणों ने राजा भैया के पक्ष में खुला समर्थन किया। कार्यक्रम के दौरान जन सैलाब के बीच राजा भैया जिंदाबाद के लगातार नारे गूंजते रहे। तस्वीरें आप देख रहे हैं, ये कुंडा विधानसभा की तस्वीरें हैं जहां पर राजा भैया की कोठी की तस्वीरें आपको सीधे दिखा रहे हैं, जहां पर एक विशाल जनसमूह देखने को मिला और सीधे तौर पर ये सभी ब्राह्मण समाज से लोग हैं जिन्होंने खुलकर राजा भैया का समर्थन किया है और चुनावों में खुलकर समर्थन करते हुए वोट देने की भी बात कही है। वहीं लखनऊ में एमसी सक्सेना कॉलेज के चेयरमैन का परिवार फरार हो गया है। बता दें कि एमसी सक्सेना कॉलेज में बुधवार को 200 से अधिक मजदूरों को रिहा कराया गया था। हॉस्पिटल बाहर से सील था, जबकि अंदर इलाज किया जा रहा था। पुलिस की छापेमारी में हॉस्पिटल में मरीज और स्टाफ को पिछले गेट से भगा दिया गया। वहीं इसको लेकर पुलिस ने हॉस्पिटल और घर पर नोटिस चस्पा किया हुआ है। तो एमसी सक्सेना कॉलेज के चेयरमैन का परिवार फरार बताया जा रहा है। आपको बता दें कि इससे पहले एमसी सक्सेना कॉलेज के चेयरमैन का परिवार जो फरार है, उससे पहले आपको बता दें कि बुधवार को 200 से अधिक मजदूरों को रिहा कराया गया था एमसी सक्सेना कॉलेज से। हॉस्पिटल बाहर से सील था, जबकि अंदर इलाज चल रहा था। पुलिस की छापेमारी में हॉस्पिटल में मरीज और स्टाफ को पिछले गेट से भगा दिया गया था। वहीं इसको लेकर पुलिस ने हॉस्पिटल और घर पर नोटिस चस्पा कर दिया है। फिलहाल परिवार फरार है। वहीं आगरा में सर्विस रोड पर खड़े ट्रक में अचानक भीषण आग लग गई। आग लगने से अफरा तफरी का माहौल हो गया। सूचना पर फायर ब्रिगेड और पुलिस फोर्स को मौके पर बुलाया गया, जिसके बाद किसी तरह आग पर काबू पाया गया। मामला एतमादपुर क्षेत्र के आगरा कानपुर हाईवे का है। तस्वीरें आप देख सकते हैं, आगरा से आपको ये तस्वीरें दिखा रहे हैं, जहां सर्विस रोड पर खड़े ट्रक में भीषण आग लग गई और ट्रक धू धू कर जलने लगा। uttar pradesh के बिजनौर में एसपी के निर्देशन पर अवैध शराब बनाने वालों पर शिकंजा कसा गया है। बढ़ापुर पुलिस ने मधुपुरी के जंगल में छापा मारकर 120 लीटर कच्ची शराब और 800 लीटर लहन बरामद की है। पुलिस को देख जंगल का फायदा उठाते हुए शराब माफिया मौके से फरार हो गए। घने जंगलों में अवैध कच्ची शराब बनाई जा रही थी। वहीं पुलिस ने शराब बनाने के उपकरण भी बरामद किए हैं। फिरोजाबाद के शिकोहाबाद थाना क्षेत्र की एक महिला ने कुछ लोगों पर ज्वलनशील पदार्थ फेंकने का आरोप लगाया है। महिला की चीख पुकार सुनकर परिजन भी मौके पर पहुंचे और महिला को आनन फानन में इलाज के लिए जिला संयुक्त चिकित्सालय शिकोहाबाद में भर्ती कराया। इस बारे में परिजनों ने बताया है कि उनका प्लॉट को लेकर कुछ लोगों से विवाद चल रहा है। संभवतः उन्हीं लोगों ने इस वारदात को अंजाम दिया है। सूचना पर मौके पर पहुंचे सीओ शिकोहाबाद अनिवेश कुमार फोर्स के साथ घायल महिला से ट्रॉमा सेंटर में उन्होंने मुलाकात की, साथ ही तहरीर के हिसाब से कार्रवाई करने की बात कही है।
मेरे साथ घटना करीब 3 बजे से 2-3 षड्यंत्रकारी और कुछ असामाजिक तत्व के गुंडे हैं जिनने आज हमारे घर पर अटैक किया है लूट के इरादे से। उनको ये सम्मत पता था कि आज इनके यहाँ इंगेजमेंट का प्रोग्राम है, आज इनकी बहन का पूरा, तो लूट के इरादे से आज वो पूरे, और कुछ समय से प्लॉटी विवाद भी चल रहा था।
सुबह पीआरबी की सूचना पे हम जब हमें पता चला कि किसी तरह का एसिड अटैक हुआ है तो हम ट्रॉमा सेंटर गए, वहाँ पीड़ित से मिले तो पीड़ित के शरीर पर डॉक्टर के अनुसार कोई घाव और कोई चोट नहीं है। और हमने जब घटनास्थल का निरीक्षण किया तो जो भी तथ्य है उनके आधार पर हम विधिक कार्रवाई करेंगे।
छत्तीसगढ़ के मालखरौदा में जांजगीर चांपा जिले के शिवसेना के पदाधिकारियों ने मालखरौदा तहसीलदार को ज्ञापन सौंपकर शिकायत की है कि मालखरौदा तहसील क्षेत्र के ग्राम पंचायत कलमी में जगतराम नारंग की तरफ से चिप्स और ई डिस्ट्रिक्ट कार्यालय खोलने के लिए आवेदन किया गया था, जो कि तहसील कार्यालय मालखरौदा में ही पंजीकरण का कार्य करना था। लेकिन जगतराम नारंग ने अपना सेटअप वहां न लगाकर ग्राम पंचायत कलमी में ग्रामीण बैंक मालखरौदा के सामने हेम कंप्यूटर दुकान के नाम से संचालित कर रखा है, जिसके खिलाफ जिम्मेदार अधिकारी कोई कार्रवाई नहीं कर रहे। जगतराम से संबंध में पहले भी बात की गई तो उन्होंने बताया कि तहसील कार्यालय मालखरौदा के तहसीलदार ने दूसरे जगह में आवेदन खोलने के लिए आवेदन पत्र जारी किया था, लेकिन तहसील कार्यालय मालखरौदा ने साफ साफ लिखित में बताया था कि तहसील कार्यालय मालखरौदा में आधार सेंटर खोलने के लिए जगह उपलब्ध नहीं है। मामले में शिवसेना ने कहा है कि जल्द जांच कर कार्रवाई की जाए।
हम लोग जानकारी के अनुसार हम शिवसेना ने मांग की है कि जहाँ पे तहसील कार्यालय में आधार कार्ड पंजीयन करना है वो कलमी में जाकर के अपने प्राइवेट सेक्टर में अपना पंजीयन कार्य कर रहे हैं, लेकिन जहाँ से जहाँ तक वो जनताओं को जो भी परेशानी की आ रही है, हमारी मांग है कि वो यथावत यहाँ तहसील कार्यालय में बैठ करके अपना आधार पंजीयन यहाँ कार्य करे और तहसीलदार महोदय उम्मीद है कि उसको कार्रवाई करते हुए यहाँ तहसील कार्यालय में बैठाने की कृपा करें।
ये जो कलमी ग्राम पंचायत कलमी में जो संचालित हो रहा है उसको यथावत मालखरौदा में मतलब करना चाहिए और जो पब्लिक है, पब्लिक के जो हित के लिए ये सब होना चाहिए। जो आधार कार्ड केंद्र है जो प्राइवेट चलाया जा रहा है उसको तहसील कार्यालय रखना चाहिए।
वहीं रायपुर के धरसीवा से विधायक अनीता योगेंद्र शर्मा ने रेलवे स्टेशन सिलियारी का दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे मंडल के महाप्रबंधक आलोक कुमार के साथ निरीक्षण कर अपनी मांगों को रखा है।
जिसमें मुख्य रूप से माढर में पानी की समस्या, पाइपलाइन व्यवस्था थी, जिसे सहजता से महाप्रबंधक ने स्वीकार कर तत्काल इस पर कार्य के लिए निर्देशित किया है। और क्षेत्र में लंबे समय से 3 अंडरब्रिज की मांग की जा रही थी, जिसमें प्रमुख रूप से मांढर अंडरब्रिज, बरबंदा अंडरब्रिज और सिलियारी अंडरब्रिज को धरसीवा विधायक अनीता योगेंद्र शर्मा की मांग पर पूरा किया, जिस पर विधायक ने मंडल महाप्रबंधक का आभार जताया है। साथ ही रेलवे स्टेशन के अन्य सुविधाओं और साधन संसाधनों, रेलवे ट्रैक, मौजूदा इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ यात्री सुविधाओं का आकलन कर निरीक्षण किया है। रेलवे फाटक, रेल ब्रिज के निरीक्षण और गैंग के निरीक्षण के दौरान यात्री सुविधाओं, सुरक्षाओं को सुनिश्चित किया। वहीं छत्तीसगढ़ के कोरबा में महिला की मौत को लेकर हॉस्पिटल पर लापरवाही का आरोप लगाया गया है। बता दें कि कोरबा की रहने वाली महिला का घर में गिरने से हाथ टूट गया था, जिसको कोरबा के गीता देवी मेमोरियल हॉस्पिटल कोसाबाड़ी में भर्ती कराया गया, जिसकी आज मौत हो गई। वहीं परिजन कलेक्टर से मिलकर हॉस्पिटल के ऊपर कार्रवाई की मांग करने की बात कह रहे हैं। बताते चले कि छत्तीसगढ़ के पहाड़ी कोरबा आदिवासी परिवारों को राष्ट्रपति ने गोद लिया हुआ है। तो फिलहाल के लिए इस बुलेटिन में इतना ही। बाकी देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए आप बने रहिएगा News World India के साथ। शुक्रिया।